नमस्कार में दिख्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है मार्किट में तमाम ऐसे टूथ पेस्ट हैं जो आपके पूरे मुँख को स्वस्त रखने का दावा करते हैं लेकिन रोजाना टूथ पेस्ट से ब्रश करने के बाद भी लोग दात में लगे कीडे, दातों का पीलापन, संस्टिव दात, मसूडों की सूजन, पाईरिया और मुँखे दुरगंद से परेशान रहते हैं आपके मुँख से जुड़िये सभी समझ से आएं, ना सिर्फ आपके व्यक्तित को छोट पहुचाती हैं, बलकि ये कई रोगों का कारण बनती हैं विशेशक्यों के नुसार आपका अस्वस्त मुख, हैदय रोग और कैंसर रोग जैसी गंभीर बिमारियों का कारण बन सकते हैं इसलिए जरूरी है कि आप अपने मुँख की देखबाल अच्छे तरीके से करें रोजाना, ब्रश या दातून करना, मीठा या अन्य चीज़ों को खाने के बाद कुल्ला करना इसके अलावा जीब की सफाई, महतुपूर्ण है यहां हम आपको ऐसे हर्बल दंत मंजन के बारे में बता रहे हैं वो पूरी तरह से प्राकरतिक और फ्लोराइट फ्री है इससे बनाना और उप्योग करना बहुत ही आसान है जचलिए, जानते हैं कि कैसे आप घर पे ये होममेट टूथपेस्ट बना सकते हैं सामगरी, एक चमच आवला पाउडर, एक चमच नीम पाउडर, एक चमच लॉंका पाउडर, एक चमच दालचीनी पाउडर, एक चमच बेकिंग सोडा, एक चमच समुद्री नमक, एक चमच पुदीना पत्ती पाउडर, पिपर मिंट या टीट्री ओयल या लॉंका तेल इसे बनाने के लिए सबसे पहले सबी सामगरियों को अच्छे से मिक्स कर लीजे आप अपनी जरूरत के नुसार अधिक मात्रा में भी से बना सकते हैं इसे बनाने के बाद एक काज के छोटे जार में रख दीजे इससे मुग के हानिकारिक बैक्टीरिया तो मरते ही है साथ ही दातों और मसूडों की बिमारियों से बचाओ भी होता है और दातों का पीला पन भी दूर होता है घर पर बनाए टूट पेस्ट पूरी तरह से प्राकरतिक और केमिकल फ्री है इसमें शामिल और शदियां आपके स्वास्त के लिए काफी फाइदे मंद है उमीद करते हैं आपको इवीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक शेयर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा